हाय फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूँ आप सबके लिए आलू और मटर की सालन वाली सब्ज़ी। ये हमारी सब्ज़ी बहुत सिंपल और ईज़िली बन जाती है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है आलू। ये आलू वज़न में हमारा 25 ग्राम है। आलूओं को मैंने दो से तीन पानी धुल लिया है और इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े में काटा है हमने। आपको जितना छोटा बड़ा पसंद हो उसी हिसाब से आप काट सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया है 25 ग्राम मटर। इसको मैंने साफ़ करके धुल लिया है। अब ये दोनों को हम कर देते हैं साइड में। और यहाँ पर मैंने ले लिया है कुछ मसाले। थोड़े से खड़े वाले लहसुन है और एक इंच का टुकड़ा छोटा सा अदरक और एक छोटे वाले चम्मच से ज़ीरा और आठ से दस से पंद्रह दाने काली मिर्च हैं और ये तीन से चार लाल मिर्ची और हमने ये धनिया की पत्ती लिया है, इस तरह से डंठल वाला हमने लिया है और ये आधे कटे हुए प्याज, ये मसाले को हम मिक्सी जार में पेस्ट बना लेंगे। ये प्याज हमारे आधे हैं तो इसको भी हम थोड़ा सा सा रफली काट लेते हैं। और ये अदरक को भी काट लेते हैं। और ये धनिया की पत्ती भी डाल देते हैं। और इन सब मसालों को भी डाल देंगे इसमें। और इसका हम बारीक पेस्ट बना लेते हैं। तो मैंने मसालों को इस तरह से पीस लिया है। और हम चलते हैं अपनी गैस पर। तो मैं अपने गैस पर आ चुकी हूँ और मैंने अपने गैस को ऑन कर लिया है और उस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। अब हमारी कढ़ाई गर्म हो रही है। तो कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देते हैं पाँच से छः चम्मच ऑयल। तो ऑयल हमने डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं एक मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज और इसमें हम डाल देते हैं एक चुटकी हींग। ये ऑप्शनल है, हमको हींग का टेस्ट अच्छा लगता है तो हम डाल देते हैं। आपको नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हैं। और इस प्याज को हम गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। अब हम इसमें ये वाले आलू डाल देते हैं और इसको दो से तीन मिनट फ्राई कर लेंगे। तो आलूओं को हमने दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं ये मटर।
इसको भी हम एक मिनट भून लेंगे। इस मसाले को मैंने डाल दिया है। और दो मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर भी काट कर डाल दिया है।
और हम कुछ सूखे मसाले भी ऐड कर देते हैं। ये आधा चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच मैंने ले लिया है गरम मसाला पाउडर और एक से दो चम्मच हम डाल देते हैं धनिया पाउडर और आधे चम्मच हम ऐड कर देते हैं हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं ऐड कर देती हूँ नमक। नमक आप अपने पसंद के हिसाब से रख सकते हैं। और आधा चम्मच मैंने ले लिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये ऑप्शनल है, हमने कलर के लिए डाला है, कलर अच्छा आता है इससे। और इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं। हमने पानी अभी ऐड नहीं किया है। ये सब्ज़ी को हम ऐसे एक दो मिनट ढककर पकाएँगे, फिर उसके बाद चेक कर लेंगे। तो पकते हुए एक से दो मिनट हो चुका है, अब हम अपनी सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। अब हम ये सब्ज़ी का मसाला भून लेते हैं इस तरह से। मैंने गैस के फ्लेम को हाई कर दिया है ताकि हमारा मसाला जल्दी भून जाए। हम मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक मसाला हमारा ऑयल ना छोड़ दे। तो मसाला हमारा भून चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं एक गिलास पानी। तो मैंने पानी को डाल दिया है। अब इसको हम चला लेते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है हमारे सब्ज़ी में से। तो मैंने सब्जियों को चला लिया है। अब हम ढक देते हैं सब्ज़ी को और मैं गैस के फ्लेम को मीडियम कर देती हूँ। और इन सब्ज़ी को हम तब तक पकाएँगे जब तक कि हमारे आलू गल नहीं जाते हैं। हम सब्ज़ी को बीच बीच में चेक करते रहेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी नीचे तले में पकड़े नहीं। और फिर हम सब्ज़ी को ढक देते हैं। अब हम अपने सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं कि हमारे आलू गले कि नहीं गले। तो हमारे आलू गल चुके हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़े से और पानी, आधा कप के लगभग। अपने ग्रेवी के हिसाब से जितना आप ग्रेवी रखना चाहें उतना आप पानी डाल सकते हैं। तो हमारी सब्ज़ी अब तैयार है। अब फाइनली हम इसमें डाल देते हैं धनिया की पत्ती।
इसको भी हम कर लेते हैं मिक्स। अब मैं अपने गैस के फ्लेम को बंद कर देती हूँ और सब्ज़ी को हम डिश आउट कर लेते हैं। तो हमारी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनी है और हम थोड़े से धनिया की पत्ती से गार्निश कर देते हैं। तो मैंने धनिया की पत्ती से गार्निश कर दिया है। तो आप हमारे तरीके से एक बार ये सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी बनेगा। और ये हमारे आलू मटर की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई ऐसी रेसिपी डालूं तो आप तक जल्दी से पहुंच सके। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।